हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे JoSAA Counselling के बारे में। और आज है आपका 28 सितंबर और आज शाम 5 बजे आपका राउंड टू का seat allotment result आ जाएगा, तो आप इजीली चेक कर पाओगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इसके बाद मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि जो भी आपके क्वेरीज हैं या फिर जिन बच्चों का भी सीट कैंसिल हुआ है उससे आपको सीख लेने की ज़रूरत है और आपको सीट एक्सेप्टेंस फ़ी भी पे करना है। और आपके मन में एक डाउट होगा कि मेरा O B C N C L certificate या फिर ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट नहीं बना है तो क्या मुझे सीट से, यानी कि जो आपको seat allotment हुआ है वहाँ से कैंसिल कर दिया जाएगा। तो इन सभी के जवाब देने वाला हूँ। किस तरह से चेक कर पाओगे seat allotment result, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ईजिली जाके चेकआउट कर लेना। और देखो 28 सितंबर को जिनका भी seat allotment हुआ है उन सभी बच्चों को ऑनलाइन रिपोर्ट करना है। अगर आप ऑनलाइन रिपोर्टिंग नहीं करते हो, सीट एक्सेप्टेंस फ़ी नहीं देते हो तो आपके सीट को कैंसिल कर दिया जाएगा। यहाँ पे स्पष्ट लिखा हुआ है कि कोई भी बच्चा अपना सीट एक्सेप्टेंस फ़ी देने में असमर्थ होता है या फिर फेल होता है तो उनके सीट को जो अलॉट किया गया प्रोविजनल अलॉटेड सीट जो है उसको कैंसिल कर दिया जाएगा और वो नेक्स्ट फर्दर राउंड में, सब्सिक्वेंट राउंड में भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ऑनलाइन रिपोर्टिंग के समय आपको फ़ी पेमेंट करना है, अच्छे से डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, जो भी वेरीफाइंग ऑफिसर आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछते हैं तो उसका जवाब देना है। अब जिन बच्चों का भी ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है या फिर O B C N C L certificate है, 1 अप्रैल 2022 के बाद का बना नहीं है, तो उनके लिए बता दूं कि जो अथॉरिटीज़ हैं वो स्पष्ट कर दी हैं कि उनको जनरल कैटेगरी में रख दिया जाएगा, यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी में रख दिया जाएगा और उसी के आधार पे उनका seat allotment होगा। ठीक है, वो वो सीट उस समय के लिए मे बी कैंसिल किया जा सकता है, लेकिन आपको फर्दर राउंड में पार्टिसिपेट मिलेगा और फर्दर राउंड में जो आपके seat allotment होंगे वो जनरल कैटेगरी के हिसाब से होंगे। अगर आपका सर्टिफिकेट ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट या फिर O B C N C L certificate आपका 1 अप्रैल 2022 के बाद का बना होना चाहिए, तो इस बात का ध्यान रखना। और अगर आपका फी, सीट एक्सेप्टेंस फ़ी अगर आप पे नहीं करते हो तो आपका सीट कैंसिल हो जाएगा, तो ये चीज़ समझ लेना। राउंड टू seat allotment की बात करें तो जो ये JoSAA Counselling हो रहा है उसमें आज आपका seat allotment लेटर आ जाएगा, आप इजीली डाउनलोड कर पाओगे। और टोटल बता दूं मैं आपको सीट्स 54,477 सीट्स अवेलेबल हैं जोसा की काउंसलिंग में, जिसमें अलग अलग राउंड में काउंसलिंग हो रहे हैं। अगर छः राउंड की बात करें, मतलब छः राउंड टोटल हो रहा है, तो लगभग दस हज़ार जो सीट्स हैं वो सारे राउंड में फिलअप किए जाएंगे। अगर आप एक तरह से देखो तो दस हज़ार सीट फिलअप किए जाएंगे, कुछ बच्चा फ्रीज करेगा, कुछ फ्लोट करेगा, तो एवरेज में मान रहा हूँ कि दस हज़ार बच्चों को एक राउंड में seat allotment हो रहा है, उससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अट्ठाईस सितंबर को शाम के पाँच बजे आपका जो रिजल्ट है वो पब्लिश कर दिया जाएगा। और जिन बच्चों का भी राउंड वन में सारी चीज़ें हो गई है, डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिया है आपने, वेरिफिकेशन भी हो गया है और आपके उसमें यानी कि आपके पोर्टल में लिख रहा है कि डॉक्यूमेंट अंडर प्रोसेस और आप वेरीफाई हो चुका है, तो आपका जो अलॉटमेंट लेटर है, फाइनल अलॉटमेंट लेटर है, वो बहुत जल्दी आप डाउनलोड कर पाओगे। 27 सितंबर को शाम के 5 बजे आपके सारे डॉक्यूमेंट्स के क्वेरी जो थे वो रिजॉल्व कर दिए गए थे, तो वो सारी चीज़ें हैं। अब ये भी बता दूं कि उन बच्चों के लिए जिनका seat allotment नहीं हुआ है उनके लिए 28 सितंबर का मौका है, शाम के 5 बजे तक आपके seat allotment आ जाएंगे। अब जिन विद्यार्थियों को फर्स्ट राउंड में seat allotment हुआ है उन्होंने अपना फीस जमा कर दिया, डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिया, ये सारी चीज़ें उन, उन्होंने कर दी है, तो उनके पास ये भी बताना चाहूँगा कि उनका समय लग सकता है, जो प्रोविजनल एडमिशन लेटर है वो उनके लिए समय लग सकता है 1 से 2 दिन का, तो आपको आ, कोई भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपका जो अलॉटमेंट लेटर है वो आपको दे दिया जाएगा। जिन बच्चों का भी राउंड 2 में seat allotment होगा उनको सबसे पहले क्या करना है, seat allotment लेटर चेक करना है और उसी समय से आपके काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएंगे। तो आपको सीट एक्सेप्टेंस फीस जमा करना है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और 1 अक्टूबर शाम के 5 बजे तक ये ऑनलाइन रिपोर्टिंग चलेगा, तो उसी के बीच में सारी चीज़ें आपको कर लेनी है और उसके बाद अलॉटमेंट लेटर आपको दे दिया जाएगा। कई छात्रों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय समय लग रहे हैं, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यानी कि ऑनलाइन रिपोर्टिंग में आवंटित सीट के लिए 3 स्टेप पूरे करने हैं आपको। फिलहाल वो जोसा के द्वारा डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने एवं सीट कंफर्मेशन का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने ऑनलाइन रिपोर्टिंग कर संपूर्ण प्रक्रिया यानी कि पूरा प्रोसेस कंप्लीट कर लिया है, परंतु उनके सारे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई नहीं हुए हैं और ना ही उनकी आवंटित सीट का कंफर्मेशन आया है, तो उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे में परेशान स्टूडेंट ध्यान दें कि वो सभी स्टूडेंट जिनका प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड हो गया है तो उन्हें कुछ परेशान नहीं होना है। यदि अभी तक प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर नहीं मिला है तो उन्हें वेबसाइट पर दिए गए वेरिफिकेशन अथॉरिटी से संपर्क करना चाहिए, जो भी आपसे क्वेश्चन पूछते हैं उसका जवाब देना चाहिए। इस वर्ष वेरिफिकेशन स्टेप्स पूरा होकर सीट कंफर्म होने में 1 से 2 दिन का समय लग सकता है। ऐसे में स्टूडेंट को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, तो इस बात का ध्यान रखना है। आपको वेट करना है, आपके सारे डॉक्यूमेंट सही है, फी पेमेंट कर दिया, जो भी वेरीफाइंग ऑफिसर क्वेश्चन पूछते हैं उसका जवाब आपने दे दिया तो आपके अलॉटमेंट लेटर आ जाएंगे। समय लगेगा तो कोई टेंशन की बात नहीं है। यहीं पे आप अपना रिजल्ट चेक कर पाओगे application number, password, security pin के मदद से। इसके अलावा कोई भी क्वेरी है तो comment कर देना। और मैं बहुत सारे बच्चों को ये देख रहा हूँ कि वो पैनिक कर रहे हैं, seat allotment नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है। को अगर आपका मॉक में seat allotment हुआ है तो जोसा के 6 राउंड है, 6 राउंड में किसी ना किसी राउंड में आपके seat allotment हो जाएंगे। ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि किस राउंड में होगा, लेकिन अलॉटमेंट हो जाएंगे, तो आप टेंशन मत तो बहुत जल्दी सब कुछ होने वाला है, तो पैनिक करने की कोई भी सिचुएशन नहीं है, इस बात का ध्यान रखना। और ये ओवरऑल पूरा अपडेट था। ये हमारा Telegram Channel है, जाके ज्वाइन कर सकते हो वीडियोस के अपडेट के लिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में या फिर Telegram ऐप में चेक कर लो at the rate pallavashu films. Channel के Support के लिए Subscribe कर देना, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर देना, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और Share कर देना। So thank you for watching, thank you.